इस समय हम लोग हैं तसरजी के महल में इसको बड़ा इस्थान भी कहा जाता है ये हनुवान गड़ी और राम दला का जो मंदिर निर्मारादीन है इस समय उसके बीच में इसी थे तो चलिए चलते हैं इसके अंदर और देखते हैं कैसा बना है ये मंदिर ये लिखा हुआ बड अंदर बड़ा बना हुआ है ये इतनी अच्छी नकाशी पेंटिंग की गई है यहां पर पुता ही है और दरवाजे देखी कितने बड़े हैं बहुत बड़े बड़े दरवाजे हैं यह यहां पर यह पहला प्रवेश द्वार है यह देखिए काफी बड़ा है काफी बहुत बुच्छा लोग देख रहे हैं दरवाजे कितने बड़े हैं कितने मोटे हैं और चलिए अब बढ़ते हैं आगे की तरफ यह प्रेवेश द्वार से के बाद में यह थोड़ी से जगह है यहां पर फिर से खुलाव इस्थान चलिए अब चलते हैं दूर से प्रेवेश द्वार के अंदर यह लिखा है दस्रजी महराज का बड़ा माहिद है और यहां पर लोग विश्राम करते हैं अपना थोड़ा सा आप यह ठक जाते हैं कर्मी के मौसम में और यह इसके बाद यह अंदर का यह ऐसा नजारा आपको लोग विखाई पड़ेगा और कि यहां पर लोग निवास भी करते हैं जो लोग बाहर से आते हैं इसलिए से बड़ा इस्तान विखा जाता है और यह हम लोग चलते हैं अंदर तो अंदर से इस तरीके का इद्रश यहां पर आपको दिखाए पड़ेगा जब ऐसे इन ट्री करेंगे आप इसके अंदर का यह देखे किस तरीके से टेंट किया गया है कितना बढ़िया लेखने में लग रहा है और सामने अभी कपाड़ बंद हुए है क्योंकि अभी आर्थी शुरू होने वाली है अर आभी आर्थी के समय भी हम लोग अभी दो कहेंगे यहां पर यह उपर देखी कितनी शांदर डिजाइन बनाई गई है कि सब लोग इंदिजार कर रहे हैं आर्ती के शुरू होने का यहां पर बैठे हुए है आर्ती शुरू हो गई है कि यहां पर आर्ती इस तरीके की धुन पर बजाई जाती है यहां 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 पर इस तरीके का महल बड़ा इस्थान कि यहां पर बड़िया तरीके से बनाए गया है यहां पर इसकी मिलती जिलती जिलक आपको मिलेगी गामला के मंदिर में भी झाल